जय हिंद, जय Bharat and welcome to DEF Talks. This is Aadi Achint. Maldives के प्रेसिडेंट इस टाइम पे भारत में हैं और जो ट्रेंड्स अभी दिख रहे हैं उसके हिसाब से तो लगता है कि भाई मालदीव्स के प्रेसिडेंट मुइजू ने पूरी तरह से एक यू टर्न काट लिया है। तो चलिए थोड़ी सी उसके बारे में बात करते हैं, क्योंकि मैं काफी टाइम से as a matter of fact जनवरी से मैंने ये बोला था कि भाई मालदीव्स एक चीज भूल गया है जो छठी सातवीं आठवीं क्लास में हमको पढ़ाया जाता है, जिसका नाम है ज्योग्राफी। ज्योग्राफी को हराना बड़ा मुश्किल होता है, यहाँ तक कि मुश्किल ही नहीं नामुमकिन होता है। इसके ऊपर एक किताब लिखी है एक वेस्टर्न एनालिस्ट ने जिनका नाम है Robert Kaplan, it's called the revenge of geography. इसको जरा पढ़िएगा, आपको समझ में आएगा मैं क्यों ये प्रेडिक्शन लिटरली जनवरी से कर रहा हूं कि ये वापस आएगा, इसके पास कोई और चॉइस नहीं है। So basically India out campaign से एक जीतने वाले प्रेसिडेंट अब इंडिया इन कैंपेन की तरफ आने वाले हैं और ये एक बहुत बड़ा टर्न अराउंड होगा, क्योंकि देखिए जो उसकी लोकेशन है वहां पर चाइना का होना भारत के लिए ऑब्वियसली ठीक नहीं है। अभी भारत ने उसके लिए काफी हद तक आपने स्टेप्स भी उठाए, आईएन वहां पर आपने नेवल का बेस बनाया, मॉरिशस के अंदर बन रहा है, काफी कुछ है वहां पर। बट हैविंग सेड that, यहाँ पर Maldives is a very critically important country till the time you know it sustains itself. और ये चीज हमको भी पता है क्लाइमेट चेंज के हिसाब में वहां पर काफी कुछ चीजें होने वाली हैं जिसके ऊपर काफी हद तक बातें हम पहले भी कर चुके हैं। अब देखिए मालदीव्स के प्रेसिडेंट मुइजू आए इंडियन एयरफोर्स के एक एयरलाइनर के अंदर। सबसे पहले तो इनके पास अपना जहाज नहीं था कि वो दिल्ली तक आ सकें, वो भी इंडियन एयरफोर्स के एक एयरलाइनर जो एयर इंडिया से लिया हुआ है, काफी उसके अंदर अपग्रेड अपग्रेड चल रहे हैं फॉर वेरियस डिफरेंट पर्पसेस, उनको लिया हुआ है। भारत ने ये जहाज भेजा उनको कि भाई आप इसमें बैठ के इधर आइए, let's you know talk about various different things. You know पुराना ये एक जो एक एक सेटअप था जिस टाइम पे मालदीव्स के मुइजू ने बोला था कि भाई भारत के कोई भी किसी चीज के उस, उसको चाहिए नहीं, we don't need anything, we don't want anything, हमारे को सारे सोल्जर्स आउट चाहिए, ये चाहिए वो चाहिए, बहुत कुछ उन्होंने बोला था। यहाँ पर मैं आपको बता दूं जो लेटेस्ट न्यूज आ रही है कि भाई मालदीव्स के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने अग्री करा है to deploy some amount of defence platforms in Maldives, भारतीय defence platform, not for Maldives, Indian defence platforms in Maldives. कौन से प्लेटफॉर्म्स हैं उसको कुछ अभी तक उसकी क्लैरिटी नहीं है। कहीं ना कहीं ये भी पता चला है कि साहब भारत की तरफ से उन्होंने एक रिक्वेस्ट करा है कि साहब उनकी जो डिफेंस फोर्सेज हैं उनको भी अपग्रेड करने के लिए, उनको भी थोड़ा सा ट्रेनिंग वेनिंग करने के लिए भारत की उनको जरूरत है। सबसे पहले मिले एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर जयशंकर जी, और जयशंकर जी का वहां पर बॉडी लैंग्वेज आपको देखना था जिस तरह से वो बैठे थे, it was a very dominant body language. Muizzu ऐसे झुक के उनकी तरफ देख रहा था, जयशंकर जी एकदम सीट पर पीछे करके टांगे ऐसे फोल्ड करके he was sitting and that photograph was taken and put out. देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं आपको समझने के लिए, क्योंकि दो लीडर्स जब मिलते हैं उनके बीच में जिस तरह की बॉडी लैंग्वेज होती है उसको समझना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है। पांच दिन के लिए भारत में आ रहे हैं और उसको बोला जाता है कि एक रिकंसिलिएशन विजिट है भारत में, वो दोबारा से भारत के साथ रिलेशंस करने आ रहे हैं। सबसे बड़ी चीज तो ऑब्वियसली है कि साहब उनकी इकोनॉमी डब्बे के अंदर जा रही है और भारत से कुछ बेल आउट वेल आउट लेने के लिए वो आए हैं।
400 मिलियन डॉलर तक कुछ बेल आउट मिला है, कुछ इधर चीजें मिली हैं, कुछ उधर चीजें मिली हैं, बट ओवरऑल हम लोग एक रिलेशन के ऊपर बात करते हैं। मुइज़्ज़ू साहब का एक इंटरव्यू हुआ था बीजेपी, सॉरी, बीबीसी के साथ। बीबीसी में उन्होंने बोला था कि साहब हमको कॉन्फिडेंस है जिस तरह से हमारे भारत के साथ रिलेशंस चल रहे हैं, भारत हमारी हेल्प करेगा, क्योंकि जिस तरह से वो करता आ रहा है इतने टाइम से। तो ये उन्होंने एक्नॉलेज किया था कि साहब जितने टाइम से वो करता आ रहा है वो भारत उसी तरह से हमारी हेल्प करेगा। इनकी जो डे-, डेलीगेशन आई थी उन, उनके साथ आई थी उनके फॉरेन मिनिस्टर, उनके डिफेंस मिनिस्टर, उनके मिनिस्टर ऑफ होमलैंड सिक्योरिटी, उनके मिनिस्टर ऑफ टेक्नोलॉजी, उनके फाइनेंस मिनिस्टर, उनके हेल्थ मिनिस्टर एंड उनके इकोनॉमिक डेवलपमेंट मिनिस्टर के साथ साथ एक अटॉर्नी जनरल आए थे, टूरिज्म मिनिस्टर आए थे, सिविल एविएशन ट्रांसपोर्टेशन मिनिस्टर आए थे, इंफ्रास्ट्रक्चर मिनिस्टर आए थे एंड जो चीफ ऑफ स्टाफ हैं प्रेसिडेंट्स ऑफिस के वो भी आए हुए थे। बेसिकली पूरी कैबिनेट यहाँ पर बैठी हुई थी। ऐसे लग रहा था भारत ने बोला बेटा इधर आ जा, तेरे से जरा थोड़ी बात करनी है और अपनी पूरी टीम लेके आना, तेरे से जरा थोड़ी सी बातें करनी है, let's clarify certain things before we get into any further relationship. Maldives के जैसे मैंने आपको बताया कि बहुत जबरदस्त एक डेट क्राइसिस चल रहा है और करीब करीब उसके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व सिर्फ 440 मिलियन डॉलर बचे हुए हैं, जो एक डेढ़ महीने के इंपोर्ट्स के लिए काफी है। मालदीव्स के रीड आउट ने जो बोला कि भाई, भाई जो करंट इनिशिएटिव्स हैं और फ्यूचर इनिशिएटिव्स के बारे में खूब सारी बातें चलेंगी एंड भारत को किस तरह से मालदीव्स के डेवलपमेंट के अंदर इन्वॉल्व किया जाता है और मालदीव्स के एक स्ट्रक्चर के अंदर किस तरह से भारत को इन्वॉल्व किया जा सकता है, उसके ऊपर बातें जरूर चलेंगी। देखिए ऐसा है कि काफी लोग उनसे सवाल बार-बार पूछते हैं कि आप तो यार प्रो चाइना थे, आप तो, आपने तो पहली फॉरेन विजिट चाइना करी, उसके बाद टर्की गए, ये करा वो करा, सब कुछ आपने करा, लेकिन ये आपको अभी तो प्रो चाइना टैग का क्या कहते हैं आप? तो उन्होंने बोला था कि साहब हमारा फॉरेन पॉलिसी में कभी ऐसा नहीं था, हमारा सिर्फ मालदीव्स फर्स्ट पॉलिसी था। जो वो बोलते हैं कि भाई जो उनकी दूसरी गवर्नमेंट थी उनका इंडिया फर्स्ट पॉलिसी था। कहते हैं नहीं नहीं जी ऐसा कुछ नहीं है, हमारा तो mutual trust, respect, non interference, pursuit of peace and prosperity, मतलब अच्छे अच्छे शब्द उन्होंने काफी यूज करे। उनसे ये भी पूछा गया कि भाई आपके जो तीन चार मिनिस्टर थे जिन्होंने मोदी साहब को क्लाउन, इसराइल का एक पपेट और ये चीजें बोली थी, उसका क्या? तो उन्होंने बोला कि ये बहुत चीजें रिग्रेटेबल हैं। एज ए मैटर ऑफ फैक्ट उन्होंने उसी टाइम पे ये उन्होंने बोला, और हमको पता है ये ऑब्वियसली झूठ था, कि साहब उसी टाइम पे हमने एक्शन लिया, उनको हमने सस्पेंड किया और ये भी पता चला कि साहब अभी वो नौकरी से भी गायब हो चुके हैं। जब तक मोदी साहब का तीसरा टर्म इलेक्शन नहीं हुआ था तब तक वो सस्पेंशन पे ही थे, लेकिन जब मोदी साहब का तीस, तीसरा टर्म का इलेक्शन हो गया था और मालदीव्स के प्रेसिडेंट मुइज़्ज़ू यहाँ पर मोदी साहब को मिलने के लिए आए थे, उस टाइम पे उनसे रेजिग्नेशन कराया गया था। उनको बोला था भैया भाग जाओ अब यहाँ से, अब कोई चलेगा नहीं क्योंकि मोदी साहब आ गए हैं वापस, थोड़ा मुश्किल है। <clears throat> ठीक है, उसके बाद भारत ने 400 मिलियन डॉलर बोला है कि भैया अच्छा ठीक है, हम आपको थोड़ा सा सपोर्ट वपोर्ट कर देंगे। और as a matter of fact हमने ये भी बोला है कि पहले भी 50-50 मिलियन डॉलर की जो उनकी डेट रीपेमेंट थी उसको फोर मतलब आगे करने के लिए हमने एग्री करा था। यहाँ पर मालदीव्स की तरफ से रिक्वेस्ट आई है कि साहब हमारे जो कोस्ट गार्ड के व्हीकल्स हैं उसकी बहुत हालत खराब है, आप थोड़ा सा हमारी हेल्प कर दो उसको करने के लिए। तो भारत ने बोला ठीक है, हम आपकी पूरी उसको सेट करने के लिए हेल्प कर देते हैं। मिलिट्री कोऑपरेशन के बारे में मैंने आपको बताया कि भारत के डिफेंस प्लेटफॉर्म्स अब मालदीव्स के अंदर रहेंगे। देखिए, भारत से मालदीव्स को कोई खतरा नहीं है। अगर भारत को मालदीव्स के अंदर कुछ करना होता ना तो इतना टाइम नहीं लगता था। पिछली बारी एक स्पेशल फोर्सेस की बटालियन ने जाके पूरा देश सिक्योर कर लिया था, इस बारी इतना भी करने की जरूरत नहीं होगी because Maldives does not have any defensive capability. और भारत का कोई ऐसा वो भी नहीं है कि हम जाके मालदीव्स को कैप्चर कर लें, ऐसा कुछ है नहीं। तो मालदीव्स में जो मिलिट्री कोऑपरेशन है वो दोबारा से स्टार्ट होगी। एवरीथिंग will, मैं आपको ये चीज बता रहा हूँ, अगले एक डेढ़ साल के अंदर जो पहले एक सिस्टम था भारत का वहां पर, वो पूरी तरह से दोबारा रिस्टोर किया जाएगा because that is what India will say कि साहब हमको मैरीटाइम रिकॉनेसेंस के लिए वहां पर जगह चाहिए, this is what we want, आपको हमारी हेल्प चाहिए तो this is what we want. तो ये धीरे धीरे करके you will find कि आप उसको एम्बेरस नहीं करना चाह रहे, आप उसको थोड़ा you know प्यार प्यार से धीरे धीरे से करके you will sort him out. And this is how India's foreign policy has been. It's a very mature policy. यही चीज मैं बांग्लादेश के बारे में भी बोलता हूँ कि साहब ये अभी फुदक रहे हैं, उछल रहे हैं जब तक ये यूनिस बैठा हुआ है वहां पर, बट थोड़े टाइम के बाद जब खाना खत्म हो जाएगा, जब पेट खाने के लिए, जब इनका जो जिहादी एलिमेंट्स के पास खाने के लिए कुछ नहीं होगा, तो यार देखो जो भी कर लो, ये जो इस्लामिज्म है, जिहाद है, जो मर्जी है, इससे पेट नहीं भरता आपका। तो जब वो अकल आएगी तो अपने आप फिर वो रास्ते पे आएंगे। लेकिन उसके बाद जैसे मालदीव से हमको कुछ चीजें चाहिए होंगी, वो लेने के बाद पूरा डिस्काउंट डिस्काउंट पूरा लेने के बाद, पूरा कॉस्ट निकालने के बाद भारत कुछ करेगा। And you will have to, at the end of it you are a larger neighbour, आपको ये करना पड़ेगा। और दुनिया में जितने भी बड़े पावर्स हैं वो ये करते हैं to gain influence, that is how the game is. कई लोग मेरे को कल से मैसेज कर रहे हैं, यार क्या यार भारत पैसे क्यों दे रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, ये कर रहा है। ये चीज मैंने जनवरी में बोली थी। देखिए, रियल पॉलिटिक्स जो होती है और रियल डिप्लोमेसी होती है, ये इमोशन से थोड़ा दूर होती है। आपको थोड़ा लॉन्ग टर्म सोचना पड़ता है। आप ये कल सुबह के लिए, परसों सुबह के लिए नहीं करते, आप पांच साल, दस साल, पंद्रह साल आगे के लिए करते हैं। और इस रीजन के अंदर वैसे भी आपको जो सिक्योरिटी कोऑपरेशन फ्रेमवर्क आपने बनाया हुआ है, India, Maldives, Sri Lanka, Mauritius, Bangladesh, इन कंट्रीज के साथ, इसको मेंटेन करने के लिए आपको सारे कंट्रीज उसके अंदर चाहिए। तो yes, you can isolate someone for some time, आप उसको थोड़ा सा डंडा वंडा मार के उसकी थोड़ी सी you know screw nut tight कर सकते हो, लेकिन जब उसके टाइट हो जाते हैं तो उसको फिर वापस आपको बुलाना पड़ेगा। आपको बैठे यार चल ठीक है, सॉरी सॉरी बोल और आगे चल, ये दोबारा अगर करेगा तो फिर लात पड़ेगी बहुत जोर से। तो ये भी बोलने के लिए आपको उसको बिठा के समझाना पड़ता है कि देखिए ऐसा है, आप एक लाइन पिछली बारी आपने क्रॉस करा था, इस बारी करोगे तो this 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 will be the cost. पिछली बारी ये ये हुआ था, अगली बारी ये ये तो होगा होगा, इसके साथ ये ये भी होगा, तो आप डिसाइड कर लो आपको किस डायरेक्शन में जाना है। मालदीव वाले बहुत टाइम से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि साहब हमारे साथ एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कर लो, हमारे पास इतने पैसे नहीं है, हमारी तो रिक्वायरमेंट ही बहुत कम है, हम कुछ बनाते नहीं है तो आपकी इकोनॉमी के लिए कोई खतरा नहीं है, हमारे साथ थोड़ा कर दो, at least we will be able to this thing. तो हमने बोला चलिए ठीक है, बात शुरू करते हैं, let's see what you propose, उसके बाद हम देखेंगे।
रूपे कार्ड्स को एक्टिव कर दिया है मालदीव्स के अंदर और नेक्स्ट अप इज यूपीआई, उसका अग्रीमेंट ऑलरेडी साइन हो चुका है। एक और काउंसलेट अभी हम खोलेंगे वहां पर, अड्यू एंड मालदीव्स का एक काउंसिल जनरल बैठेगा अभी बैंगलोर के अंदर। इंडिया वैसे भी इंफ्रास्ट्रक्चर और कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए सपोर्ट कर ही रहा था। एज अ मैटर फैक्ट आपको याद होगा जब जयशंकर जी वहां पर गए थे, 28 आइलैंड का पूरा सैनिटेशन का पूरा कॉन्ट्रैक्ट इंडिया के पास ही आया था, चाइना के पास नहीं गया था। देखिए ये जो फटाफट आके एकदम वो इंस्टेंट Geopolitics, इंस्टेंट कॉफी या मैगी नूडल्स के लिए जो करते हैं, ये वैसे चलती नहीं है। It does not work. Geopolitics is never a game of black and white, it's always a game of grey. अभी भी अगर ये मालदीव्स आपके पास वापस आया है, जैसे मैंने आपको बोला, आपको उसको एक थ्रेट लेवल, कॉस्ट लेवल समझाना पड़ेगा कि बेटा अगर दोबारा तूने ये करा तो फिर ये ये तो हुआ हुआ था, ये ये भी आगे होगा। So this is something that you need to tell across very clearly. देखिए रेडार सिस्टम्स, डिफेंस प्लेटफॉर्म्स, इसके बारे में मैं आपसे पूरा अपडेट कर चुका हूं। लेकिन अगर आप देखें, one thing that you need to understand is this is called real politic, and जिस तरह से भारत ने इस सिचुएशन को हैंडल करा था, I think it's one of the most mature things that we had done. Although public में मेरी तरफ से भी बहुत गुस्सा था, there is no question, but उस गुस्से के साथ मैंने ये भी बोला था कि इनके पास जाने के लिए कोई जगह नहीं है, they will come back and when they come back you need to tighten up their screws and you need to tell them कि भाई ये चीज सही है, ये चीज गलत है, अगर आप मानते हो तो ठीक है, नहीं मानते तो जरा चले जाओ आप चाइना वाइना के पास, आपको डूबता हुआ हम देखते रहेंगे। जिस तरह से आज बांग्लादेश को भी एक मैसेज मिला जा रहा है। देखिए 70-80 साल से भारत की जो फॉरेन पॉलिसी रही है has been indifferent to its neighbours, ये मैं आपको बड़ा क्लियरली बता रहा हूँ। And I am not talking politics here कि बट जिस तरह से फॉरेन पॉलिसी को रखा गया है, it's been bad, it's been sad, it's been actually terrible. उससे क्या होता है कि ये जो छोटे-छोटे नेबर्स होते हैं, साइज में छोटे, at the end of it there are equal countries, but size में जो छोटे नेबर्स होते हैं, they try and take advantage by hedging their bets with other countries as well. वो थोड़ी सी ज्यादा चीजें बोल जाते हैं, थोड़ी ज्यादा चीजें कर जाते हैं। तो यहाँ पर भारत को अपनी एक चीज को, अपनी जो पॉलिसी है उसको सीधा-सीधा उनको बताना पड़ेगा, and that is what you been able to in Maldives. Lastly मैं आपको ये चीज बोलूंगा, देखिए one of the things real politic के अंदर जो होता है कि साहब you have to look at realism, you need to look at the future. And ठीक है, कंट्रीज के बीच में, दो इंडिविजुअल्स के बीच में, फैमिलीज के बीच में झगड़े वगड़े होते रहते हैं। हैविंग सेड दैट, मालदीव्स के अंदर जो एक इस्लामिक इंसिडेंट, इस्लामिक सेटअप है, उससे प्रोटेक्शन के लिए आपको ऑब्वियसली काम करना ही पड़ेगा और वो चीज इनकी लीडरशिप को बड़े क्लियरली बतानी पड़ेगी कि साहब अगर यहां से कुछ आया तो आपकी हम पीठे तोड़ देंगे और there is no other way to figure it out, क्योंकि we are dealing with one Islamic government which is which is in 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 Pakistan, एक दूसरा और बैठा हुआ है जो अभी कूदना शुरू कर रहा है बांग्लादेश के अंदर। We do not want the third one coming up, so better behave yourself, otherwise there will be massive cost that you have to pay. अब वो कॉस्ट का आइडिया तो मालदीव्स के मुइज़ो को बड़ा क्लियरली हो गया है। तो लगता है धीरे धीरे करके मालदीव्स के मुइज़ो अभी यू टर्न काट रहे हैं, पूरी तरह से यू टर्न कंप्लीट नहीं हुआ है, but it sure does seem like कि इसको अभी अकल आ गई है <clears throat> कि साहब भारत से पंगा लेके आप कहीं आगे जा नहीं सकोगे।
बट ऑब्वियसली इस सिचुएशन को हमको ऑब्जर्व करना पड़ेगा, हमको देखना पड़ेगा उनके जो डिलीवरेबल्स हमने सेट करे हैं वो अच्छे से करते हैं कि नहीं करते हैं। That is something that we'll have to keep analyzing, which we will keep doing. Thank you for watching this show guys. आज दोपहर में सबसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा, आज हम मिलेंगे मिस्टर विक्रम सूद से जो फॉर्मर रॉ के हेड हैं, उनसे हम बात करेंगे Geopolitics की, एंड रात को बात करेंगे एआईएम साहब से इसराइल और ईरान के फ्यूचर के बारे में कि भाई किस तरफ जा रहा है और इसराइल का क्या-क्या प्लान हो सकता है। ऑब्वियसली इसके ऊपर काफी डिबेट्स हो चुके हैं and I want to get as many as opinions as possible ताकि हम लोग इस, इस, इस इशू को चारों तरफ से, चारों डायरेक्शन से अच्छे से समझ सकें। आप इस वीडियो को प्लीज लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए इस चैनल को अगर आपने नहीं करा है। Most importantly share this with your friends and families. Real politic की तरफ भारत अभी धीरे-धीरे करके बढ़ रहा है। आप इस चैनल की तरफ कंट्रीब्यूट भी कर सकते हैं क्यूआर कोड या फिर PayPal या फिर सुपर स्टिकर सुपर चैट्स के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत।